हेलो बच्चो आज मैं आप लोग को क्लास 10 का जो आपको डियोई की तरफ से प्रैक्टिस पेपर मिला है एन्वल एग्जामिनेशन का वो कराने वाली है तो यह आपके पास मैट्स का वेपर है इंग्लीश और हिंदी दोनों ही मीडियम में आपके पास पेपर आया एक बर जल अब करने आपके पास अब करने आपके लिए कंपल सरी है कोई भी कोशन आप छोड़ेंगे नहीं इंटरनल चॉइस जोंगी वह आपको उसी के अंदर ही दे रखी होंगी क्यल्कुलेटर का यूज नहीं करना है अगर कोई भी फिगर आप बनाते हैं तो निक्डेंट इन क् इसके साथ पेपर को किस तरीके से आपको प्रेजेंट करना है वे ओफ प्रेजेंटेशन पूरे एक पेपर को कैसे आपको लिखके आना होता है उसकी एक सेपरेट वीडियो बना रखिए चैनल पर अप्लोड आप वहां से देख लीजेगा ताकि वह छोट छोटी गलती यह हाइलाइट इसलिए कि आवाई क्योंकि कई बच्चे सीरियल नंबर लिखना भूल व्याते हैं और उनका अंसर सही होता है तो सीरियल नंबर लिखना बहुत ज़्यादा जरूरी है जो भी कोशन आप कर रहें है जैसे कि आप सेक्शन आप सेक्शन आप करेंगे उतने को कोशन आप कीजिए जैन अगर आपको आगे नहीं आता तो आप सेक्शन बी शुरू कर सकते हैं पर उपर हैडिंग और उसके बाद कोशन नंबर जरूर मैंशन करें ठीक है चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट कोशन में क्या कह रहा है इव दा एक्सप्रेसिबल इन दी फॉर 65 M-117 then the value of M आप से कह रहा है अगर इन दोनों का HCF आप इस फॉर्म में रिप्रेसेंट करें तो इस M की वेल्यू बताओ क्या होगी पहले इन दोनों का HCF निकाल के देखते हैं exactly इन दोनों का HCF आएगा कितना है ना कोशन नंबर 1 हम यहां पर करें तो 65 के अगर मैं 117 के अगर मैं यहां पर देखू तो यह 13 की टेवल में आपके पास किस पर 9 पर आता है ठीक है देन 3 3 जार 3 वन जा है एक्सीफ मतलब होता है जो कॉमन होता है तो दोनों में कॉमन 13 है तो HCF मेरा 13 है इसको मैं इसके इक्वल लग सकती हूं ना क्योंकि यह भी HCF की फॉर्म है तो 65 म माइनस 117 इस इक वल स्टू में 16 65 मैं इस इक्वल स्टू में यहां पर आजाएगा 13 ब्लस में 117 में 65 M इस इक्वल स्टू में आगया यहां पर 130 फरिख वैल यहां एन कालो गया 130 अपन में 65 करोगे तो आपका आप आपका इस और आफ क्लिर है नेक्स्ट्ट नमबर टू पर आते हैं यहां आप से क्या कह रहा है इस कोशन में कह रहा है आप से लेवन एड़ प्रोड़ेक्ट फिरोज इस थर्टी दपॉली नॉमेल इस एक पॉली नॉमिल आपको निकाल ले जिसके सम उफ जिरोज और प्रोडेक्ट अवजिरोज आपको दोनों ही दे आपको पता है की पॉलिनोमिल निकालने का क्या फार्मलोत है एक्स्कार माइनस यहां होता है आपके पास सम उफ 0 इन्टु मैकस होता है प्लस यहां पर आ working box प्रोडेक्ट आफ जिरोज ए लूज इहीं तो समनों इसमेंस आपको लेवन दे रखा थाह स्प्रोडेक्ट प्र और हम्हां सी अश्पर एपन ऑप कोंदिशन होते हैं आपन एटू जो है वो बीवन उपन पॉन पान ओपन टू कि एक्वल नहीं होता हूं स्यंकु इसका है जोगा एक ज सली नंबर फोर पे आते हैं वन रूट ऑफ अब च्वाड़ीक इक्वेशन x square minus p x plus 12 is equal to 0 is minus 2 the value of p एक रूट दे रखा है इसका तो आपको इस पी की वेल्यू फाइंड करने है तो अगर इसको पहले मैं यहां पर लिख लूँ तरीके से मुझे a px polynomial ही तो दे रखें तो i2 तो जो मुझे रूट दे रखा था वो क्या दे रखा था माइनस का टू दे रखाए यहां पर ऐसा करते माइनस का टू रख देते हैं प्लस का टू आजाएगा ठीक है अब पी ऐसी रहेगा सॉरी प्लस का 12 हो जाएगा तो 16 प्लस का 2P हो जाएगा माइनस का 16 इस इस इकल टू पी हो जाएगा पी की वैल्यू यहां से आजाएगी मेरी माइनस एट क्लियर है चलिए पोशन फाइफ प्याते हैं विच टर्म ऑफ दा एपी इस फर्स नेगेटिव टर्म आपको एक एप दे रखिए इस पर बताना है पहली नेगेटिव टर्म क्यूंकि मुझे a और d चाहिए में तो a मेर पास यहां पर 260 बना जाएगा d मैं यहां से निकाल सकती हूं 255 माइनस का 261 यह माइनस का 6 हो जाएगा इक है ना अब मैंने क्या किया यहां पर a n को ही माल लिया कि वह नेगेटिव टर्म होगी तो जब वह जीरो से छोटी होगी यह मैंने लेट का लिया लेट a n is less than 0 है a n का फॉर्मला मेर पास क्या होता है a plus n minus 1 d अब यहां इक्वल तो नहीं लगेगा है ना तो a n अब यहां पर तो 0 था ना इधर तो इसकी जगा पर मैंने क्या किया यहां पर a n की जगा a n का फॉर्मला लिख दिया a plus n minus 1 d और यह 0 ऐसी है a की जगा a की value रखी n मुझे नहीं पता छोड़ दिया d की जगा d की value रख दिया तो यह हो गया 261 माइनस का यहां आ जाएगा 6 n प्लस का आ जाएगा यहां पर 6 तो यह हो जाएगा 267 और यह 6 n को उधर ले गई तो 267 अपन में 6 हो गया अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो यह point में answer आएगा 44.5 इसका मतलब 45 टर्म जो है वह आपकी first negative term होगी 45 यह वाली क्लियर है कोशन 5 चलिए आते हैं कोशन 6 पे क्या रहते हैं लेंथ डायगोनल ऑफ रॉंबस हा थर्टी और फॉर्टी इन फॉर्टी इन लेंथ आपको एक रॉंबस के डायगोनल की लेंथ दे रखें साइड बताने है तो पहले इसकी फिगर एक बार यहां पर ड्रॉ कर ले है कि आपको थर्टी और फॉर्टी दे रखाता आपको बताता कि जो डायगोनल सोते नॉंबस को यह नाइंटी डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं तो यह फिफ्टी हो जाएगा यह 20 हो जाएगा 30 का हाफ कर दिया कि कहना मैंने हाँ पर एबी सीडी नाम ली लिया तो मैंने बात करूँ तो ड्रेंड़् जोपिस के बराबर हो जाएगा 15 का स्क्वार के प्लस में 20 के स्क्वार करा इक है तो 15 का स्क्वारी हो जाएग कास 225 20 का स्क्वार के स्क्वार घेका फौरdy यहां से आपका अगा बेनिकल के तुवंटीफ़ सेंटीमेटर क्लियर चलिए नेक्स्ट कोशन नमबर सेवन आपके पास है इन फिगर ट्राइंगल एबी से सर्क्राइब इन सेंटीमीटर इस एक ट्राइंगल उसके अंदर एक सरकल है तो एबी की लेंथ बता हो एबी मतलब जो यह नीचे दे रहा है आपको बता है कि अकॉर्डिंग ट्यो इभी 4 होगा अब देखो मुझे पूरा AC 12 दे रखा है इसमें से मैं EA अपना निकाल सकती हूँ 12 में से 4 को माइनस करके वह 8 आजाएगा अब जितना EA होतना ही 8 अब AB क्या हो जाएगा इन दोनों को प्लस कर दूँ 6 प्लस 8 तो मेरा आंसर कितना आजाएगा 14 क्लिए चलिए नेक्स कोशन नम्बर 8 पर आते हैं यहां से क्या रहा है स्कोशन में दवाइड से कि मैंने जॉइनिंग पॉइंग पॉइंट क्यों प्लस्ट्स इन डिवाइड़ डॉइडग सापको इंदा रेशु आपको एक लाइन से पिन दे रखे इसके पॉइंट्स आपको यहां पर दे रखें के रहा है अगर वह वाई एक्स इस पे डिवाइड़ बाइद वाई एक्स इस पहले अगर मैं यह लाइन ही हापर एक बार ड्रॉप कर लूँ कोश्च नमबर 8 की ठीक है तो मुझे दो पॉइंट्स दे रखे थे एक माइनस थ्री और टू था पी के कोडिनेट्स तो यही दे रखे थे क्यूंके एक बड़ चक कर लेते हैं फाइव और सेवन था मैंने वो रेश्यो माली हापर के रेश्यो वन है जिसमें यह डिवाइड कर रहे है और जो रखाधी गयोडिक को पाते ही स्व क्या होता है तो अगर अम एक स्क्षेन फोर्मला देखे तो बहुत में हमारे पास ण्फ़ म्नoler ग्रम्रें प्लस में होता प्रस वन लेफ्ट साइट पे जाएगा जीरो बन जाएगा तो यह हो गया 5K माइनस का 3 तो 5K इस इक वर स्टू में 3 आ गया के की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 3 अपॉन 5 लेकिन आपको शैदी हां पर रेशो बतानी थी इस कोशन में तो रेशो आपने मानी थी के रेश रेशो 5 रेशो 1 बेस तो सेम करना बढ़ेगा ना तो आपकी रेशो कितनी आ गई 3 रेशो 5 कि प्रियर है चलिए नाइंत कोशन पर आते हैं गिवन देट इन ट्राइंगल एंगल बीस नाइंटी डिग्री टैने इस इकल टू वन अपॉन में रूट 3 देन दा वैल्यू आप आपर एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लिए जिसमें वह कह रहा था कि बी वाला जो है वह मेरा नाइंटी डिग्री पर है कि मुझे कोशन में दे रहा है यहां पर टैन ए वह कितना दे रहा है वन अपॉन में रूट 3 जब भी टिग्नोमेंट्री हो हमेशा पंडित है साइन सी निकालना हे तो साइन सी मतलब हो जाएगा मेर पास के पास पॉन में एच हो जाएगा यहां से देखना है तो तो P तो मुझे पता चल गया, थीटा के सामने वाला होता है, root 3, H तो नहीं पता है, जाले H निकाल लेते हैं, तो H का स्क्वार is equal to, रूट 3 का स्क्वार प्लस में हो जाएगा, आपके पास 1 का स्क्वार, तो यह हो जाएगा, आपके पास 3 प्लस का 1, H का स्क्वार, है एच का स्क्वारीज इकोर स्टू में फोर हो गया एच कितना आजाएगा आपके पास टू आजाएगा यह आपका अंसर रूट थ्री अपॉन में टू क्लियर कोशन अबर टैन प्याते हैं टावर स्टेंड वर्टिकली ऑन ग्राउंड फ्रॉम पॉइंट ऑन ग्राउंड विच इस 25 मिटर अवे फॉंड फॉट ऑफ टावर अंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ टॉप ऑफ टावर इस फॉंड भी सिक्स्टी डिग्री तावर है और उसस आँ हैं हमने सारे चैप्रेस कर डर हैं साथ के साथ government . is school की सब्सेर कर लिचे को अपने बूहर सबक्रीष का डर प्लेषेस को चेप्र हुआ ना मिले प्लेषेस तो आप कमेंड कर olmuş सकते आँ츠 यह मुछी अब करन законч तो इसका मंदब पर्पेंडिकुलर फाइंड करना है बेस पता है तैल लगा देते हैं सिधा तो 1060 पर्पेंडिकुलर आपने टावर एवी माल लो आपन में 25 टैन शिक्स्ट आपके पास होता है रूट 3 यह हो जाएगा एब आपन में 25 यहां से आपके पास एब निकल के आग नेक्स्ट क्लास में करेंगे इन 10 कोशन में आपको कहीं पर भी दिक्कते हैं तो आप कमेंट करके जरूर पूछेगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक जरूर कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू हुआ करेंगे वीडियो